पिछले एक या दो साल तुमने जीजान लगा कर पढ़ाई करी, तुम्हें अपने दोस्तों से मिलना छोड़ दिया, फैमिली फांक्शन्स में जाना छोड़ दिया, अपनी सारी होबीस कुर्बान कर दी, इस दिन में बस यही जुनून है कि किसी भी तरह जेही क्रैक करना है, IIT में जाके पढ़ना है, अपने पेरेंट्स के लिए कुछ करना है, अपने माबाप के वोस अपने पूरे करने हैं, जो शायद तुम्हारी जरूरतें पूरी करतें करतें, वो खुद के लिए कुछ भी करना भूल गए, याद करो वो दिन जब तुमने जेही की तेयारी अब जब 4 से 5 महईने बचे हैं तो काप क्यों रहे हो, कुट क्यों कर रहे हो, हार क्यों मान रहे हो, उन सपनों का, उन कुरबानियों का क्या हुआ कुछ प्रोब्लम्स में हो मुझे को पता है, मुझे तुमारी सारी problem पता है, अभी तुमारी सारी problems discuss करेंगे, उनके solution discuss करेंगे, पर सबसे पहले आप ये promise करो, हाँ, comment में promise करो, कि हाँ, तुम हार नहीं मानोगे, जो जो चीजे मैं तुम से बोलूँगा, वो follow करोगे, तुम जीतोगे, तुम टॉपर ब enough है, अगर तुम commitment के साथ, आज से लग जाते हो, कि किसी भी तरह, तुमको target achieve करना है, सर क्या है commitment, तुम या commitment पढ़ाई के अलावा भी होते हैं, जैसे पढ़ना तो आपको बहुत है, सबसे जो पहला commitment पढ़ाई के जो अलावा आता है, वो ये आता है, कि stay away from negative people, negative people कैसे होत या फिर कोई भी व्यक्ति negative हो सकता है, कि जो आपके सामने negative बाते करता है, मानो आपके पास कोई भी friend बैठा हुआ है, और वो अगर ऐसा बोलता है, कि भाई मेरे 4-5 महीने बचे हुए है, जही में, अब मुझे लगता नहीं है, कि मेरी rank आ सकती है, ऐसे लोग अगर ऐसी ब कोई भी असा व्यक्ति ऐसी बात करे, negative बाते करे, कि अब ये नहीं हो सकता, अब rank नहीं आ सकती, अब पढ़ाई नहीं हो सकता, लगता है, करियर बरबाद है, वो एक negative इंसान है, ऐसे लोगों के साथ अगले 4-5 महीने के लिए आपको दूर हो जाना है, और अपने आपको य यकीन दिलाना है, अपने दिल को ये यकीन दिलाना है, अपनी आत्मा को ये यकीन दिलाना है, कि हाँ, 4-5 महीने में मैं rank लेकि आ सकता हूँ, next चीज आती है, कि भाई, अपने दिल से ये कहो, कि हाँ, जो first attempt, जो January में होने वाला है, वही तुम्हारा last attempt है, आपको second attempt का weight नह अगर मैं अगले 4-5 महीने में January वाले attempt में 99 percentile नहीं लेकि आ पाया, तो मैं March, April में भी नहीं लेकि आ पाऊंगा, मतलब आपको अपने दिमाग को ये यकीन दिलाना है, यकीन से बूलना है, कि हाँ, मेरे लिए first attempt do or die है, मुझे जो करना है, उसी attempt में करना है, आज कल मैं society मे approximate rank आती है, 50,000, जबकि आपको एक अच्छे NIT में जाना है, तो उसके लिए आपको चाहिए 99 percentile, जिसके 99 percentile आते हैं बच्चों, तो उसकी rank जो approximate होती है, वो 10,000 के असपास होती है, और 10,000 rank में आपको एक अच्छी NIT, अच्छी branch, और साथ में ऐसा बच्चा बात में, जई 99 percentile आ जाएं, तो बच्चों कुछ research मैंने करा, तो मैंने ये पाया, मैंने क्या सभी ने research किया हुआ, आप बहुत जगे देखते हो, तो research ये बोलता है, कि अगर आपको 99 percentile लेके आना है, तो आपका approximately बच्चों, जो score होना चाहिए, score होना चाहिए, 170 से 190 के बीच में, सर 170 से 90 के बीच में, score कैसे आएगा, तो इसके लिए, जो strategy है, वो strategy ये है, कि आप अपनी two subject strategy बनाओ, आप की नहीं दो subject में 70-70 score कर लो, और जो बचा हुआ, 30 subject है, जो आपका weak subject है, उसमें 50 score कर लो, generally लोग जो होते है, maths में 50 score करते है, because the reason being, maths थोड़ी सी lengthy होती है, maths थोड़ी सी tough होती है, जबकि physics और chemistry थोड़ी easy होते है, अगर आपकी maths अच्छी है, तो बिया, 70-70-70, आप 210 score कर सकते हो, और maths थोड़ी सी weak है, तो मैच में बिया, अगर आपको 50 score करना है, तो आपको सिर्फ 13 सवाल एकदम सही करने है, सर्फ 13 सवाल कैसे ठीक होंगे, बिया, generally vector in 3D से 5-6 स सवाल आते हैं, अगर सिर्फ मैं vector 3D की बच्चों बात करूं, तो 5-6 सवाल का मतलब होता है, 24 marks, ऐसे और भी chapters हैं, जिसमें effort कम लगता है, और marks बहुत जादा आते हैं, बहुत सारे ऐसे chapters होते हैं, जिनमें effort बहुत जादा लगता है, और अगर उस वाले chapter में से कोई tough सवाल आ गया, तो उस chapter को अगर आपने बहुत मैनत से भी किया है, तब भी क्या पता, आपका score ना बने, subject wise strategy हम किसी दूसरे वीडियो में लेके आएंगे, तो फिलाल बस मैं ये बोलना चाहता हूँ कि आप अपना target achieve करो, आप अपना target set करो, कि किन दो subject में आपको 70-70 लेके आना, और किस में आप 50 एम कर रहे हो, अब अगर बच्चों के problems की बात करी जाए, तो पहला बच्चा backlog से परिशान है, या फिर बच्चे को theory आती है, पर उससे सवाल नहीं होते, क्या बता, बच्चे को theory आती है, साथ मुझ से सवाल भी होते है, पर exam में number नहीं आते, और चौधा जो सब की problem है, कि time manage नहीं होता, आईए इन सब की, एक एक करके बात करते हैं, तो पहली चीज है, जिसको हम लोग बोलते हैं, बच्चों, backlogs, तो देखो भीया, backlog cover करने का ये मतलब नहीं होता है, कि आप एकदम zero से start करो, एक एक चीज पढ़ो, क्योंकि आपके पास time कम है, म इसमें minimum effort लगे, पर उससे maximum output हो, जिससे सवाल आए, तो आप से पका हो, जिससे बहुत ज्यादा सवाल आए, for example, अगर मैं बात करूँ, maths में probability and PNC की, तो उससे average 3-4 सवाल आते हैं, हाँ, ये chapter stuff है, लेकिन अगर इनकी basic practice कर ली जाए, और साथ में पिछले पास से 6 years के सारे PYQ कर लिए जाए, तो ऐसा हो नहीं सकता कि जो सवाल J-Mains में आए, PNC and probability का वो आप से ना हो, मतलब अगर आप इसमें अपने 3-4 दिन देते हो, PNC and probability में basic practice करते हो, पिछले 5-6 साल के PYQ करते हो, तो आपके 12-16 नंबर J-Mains में, maths में यहीं पर secure हो जाते हैं, तो जैसा मै मैं भी वीडियो में थोड़े दिर पहले भी कहा था, chapter wise और साथ में subject wise strategy मैं आपको भी दूँगा, अब आती हैं दूसरी चीज, अगर भी यह दूसरी चीज की बात करूं तो वो यह है कि आपसे questions नहीं बनते, तो यह मैं पहले भी कहता रहा हूं कि आपको लगता है कि आप को theory नहीं आती, इसलिए सवाल नहीं होते, जबकि ultra true होता है आप सवाल नहीं करते, इसलिए आपको detailed चीजे नहीं आती है, तो देखो यार अगर आपको अपना question temperament सुधारना है, आपको question solving mood में आना है, तो बच्चों आप जादा से जादा salt example लगाओ, आप कोई भी topic तो उसका salt example आपने पहला देखा, जैसे भी आप पहला salt example देखा, सबसे पहले खुद से attempt करने की कोशिश करो, नहीं आता है तो solution को पढ़ो, और फिर से बिना देखे उस वाले question को लगाओ, अगर आप ऐसा per topic, 7-8 सवाल भी लगातार लगा लेते हो, चाहे देख के लगाओ तो आपका उस topic के प्रती temperament strong होने लगता है, और ऐसा हो यह नहीं सकता कि आपका जो जैई main supposed topic का सवाल है, वो आपसे ना हो, in this way आप अपना question solving mode और temperament improve कर सकते हो, सबसे जादे जो problem students की है वो यह है, कि भाई उनको problems यह है कि भाई, उनको formula ही याद नहीं रहता, formula याद करन का best सरीका मैंने आपको कई बार बताया है, कि आप एक short notes copy रखो, short notes copy का नाम रखो flash pad, उसमें वो formula लिखो जो आप बार बार भूलते हो, या फिर teacher आपको बोलता है कि यह formula आप पका भूल सकते हो, जही means में ऐसे बहुत साथे सवाल होते हैं, जो सिर्फ formula based होते हैं, क्या पत में वो important concepts लिखो जो आप बार बार भूलते हो, वो chemistry के structures लिखो जो आप बार बार भूलते हो, और नियमत रूप से दिन में एक घंटा जरूर दो जिसमें आप उस flash pad को सिर्फ read करते हो, अगर आपको formula आता है, तो ऐसे j means में बहुत सारे सवाल होते हैं, जो सिर्फ formula based होते ह next stage बच्चों की जो problem है, वो यह है कि sir, मुझे theory भी आती है, मुझे सवाल भी हो जाते है, लेकिन sir, exam में क्या होता है, कि like, मैंने कोई भी test दिया, कोई भी test दिया, उसमें मेरे 100 number आए, लेकिन वही test जब मैंने घर में आके लगाया, तो मेरे 200 number थे, sir, मेरा real score 100 आया है, लेक आप ये plan करो कि week में कम से कम 3 दिन, उसमें से एक Sunday रखो, क्योंकि आपकी छुट्टी होती है, एक Tuesday रख दिया, और एक Friday रख दिया, अपनी सहुलियत के हिसाब से, जिसमें 3 घंटे आप कोई ना कोई mock test paper solve करोगे, वो mock test paper, J means का PYQ भी हो सकता है, और कमरा बंद करके 3 घंट टेंपरामेंट में जब आपने examination, surrounding में वाला paper दिया, तो फिर आपके 60-70 score है, लेकिन बाद में जब आपने paper analyze किया, तो आपका देर सो score आ रहा था, मतलब आपका real score 60, potential score देर सो, मतलब 90 का gap है, और धीरे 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 आपका potential score ऐसे बढ़ता जाएगा, अगर आ आप week में 3 mock test paper देते हो, मतलब महीने में total 12 paper दे रहे हो, और 5 महीने में 60 paper दे रहे हो, और ऐसा हो यह नहीं सकता, कि अगर आप 10 से 15 paper ऐसे दो, आप पर week 3 paper ऐसे दो, आप पूरे focus के साथ, इमानदारी के साथ वो paper दो, जब आप 10 और 12 mock test paper दे रहे होगे, आपका score पका improve हो र रहा होगा, अब आते हो यह last problem पे जो है poor time management, तो भाई एक चीज आपको सचाई माननी होगी, कि time manage तो आज तक किसी का भी नहीं हुआ है, time manage करने का best तरीका यह है, कि आपको यह खुद को बोलना है, कि आपको सिर्फ 7 घंटे सोना है, ना ही कम, ना ही ज़्यादा, वो 7 कि आपको नीन लेनी है, फिर 10 घंटे आपके coaching और school के अगर मैं अलग निकाल दू तो होते हैं 17 घंटे और जो 7 घंटे बचे हैं, उसमें आपको self study करनी है, जिस दिन आप यह सोच लोगे कि पर दे आपको 6-7 घंटे self study करनी है, उस दिन आपका time manage खुद पे खुद होने 99 percentile लेके आएंगे, हम fight मारेंगे और sir हम जीतेंगे, तो बच्चों यह मुझसे वादा करो, अभी comment करो कि sir जई 2023 हमको फोड़ना है, और ऐसे और strategy वीडियो मैं बनाता रहूंगा, और बहुत भी जल्दी मैं physics, chemistry और math का subject wise, chapter wise एक strategy वीडियो आपको बना के देने वाला कि कौन से must do topics हैं और कौन से इसे topics हैं जिनको आप छोड़ सकते हो, तब तक के लिए जै बाबा की, love you, bye bye, ta-ta